चलिए दोस्तों, रामकृष्ण परमहंस के सदुपदेश या अनमोल वचन। jeevon ki awasthmeinbhed। गायें कई रंग की होती है, कोई काली, कोई लाल, कोई कबरी और कोई सफेद, किंतु उन सबसे एक ही प्रकार का अर्थात सफेद दूध निकलता है। इसी प्रकार कोई मनुष्य देखने में सुंदर, कोई काला, कोई साधु और कोई असाधु दिखाई देता है, किंतु उन सब के भीतर एक ही ईश्वर का निवास है। सज्जन और दुर्जन हंस और जोंक के सदृश है। हंस दूध को पीता और पानी को त्याग देता है, किंतु जोंक स्तन में लगने पर भी रक्त को पीती और दूध को त्यागती है। कहने का मतलब यह है कि सज्जन गुणग्राही और दुर्जन दोषग्राही होते हैं। दो प्रकार की मक्खियां होती हैं, एक तो मधुमक्खियां जो केवल मधुपान ही करती हैं और दूसरी साधारण मक्खियां जो मधुपान भी करती हैं, किंतु जब उन्हें पक्का घाव या व्रण मिल जाता है तब वे मधु को छोड़कर व्रण पर जा बैठती हैं। उसी प्रकार दो प्रकृति के मनुष्य होते हैं, एक तो ईश्वरानुरागी और दूसरे संसारासक्त। जो ईश्वरानुरागी है वे ईश्वराराधन के सिवा और कोई काम नहीं करते, और जो संसारासक्त हैं वे ईश्वर की आराधना तो करते हैं, किंतु जब उन्हें कामिनी कांचन की सुधि आ जाती है तब वे हरि कीर्तन को छोड़कर उसी में मग्न हो जाते हैं। बद्ध जीव न तो स्वतः ही हरिनाम सुनते हैं और न दूसरों को ही सुनने देते हैं। वे धर्म और धार्मिकों की निंदा करते हैं और यदि कोई भजन पूजन करता है तो वे उसकी हंसी उड़ाते हैं। कछुओं की पीठ पर तलवार मारो तो तलवार की धार भले ही नष्ट हो जाए, पर कछुए पर कुछ असर नहीं होता। इसी प्रकार बद्ध जीवों को कितना ही धर्म या नीति का उपदेश दो, पर उन पर उसका कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ता। सूर्य की किरणें सब जगह समान पड़ती हैं, किंतु पानी, कांच और स्वच्छ पदार्थों में उनका अधिक प्रकाश दिखाई देता है। सूर्य की किरणें सब जगह समान पड़ती हैं, किंतु पानी, कांच और स्वच्छ पदार्थों में उसका अधिक प्रकाश दिखाई देता है। इसी प्रकार परमेश्वर का अंश सब जीवों में समान रूप से व्याप्त रहने पर भी साधु पुरुषों में उसका विशेष प्रकाश दिखाई देता है। संसारी मनुष्य उस तोते के समान है जो सदैव राधे कृष्ण राधे कृष्ण रटा करता है, परंतु जब उसे बिल्ली पकड़ती है तब टेंटे की सेवा उससे कुछ कहते नहीं बनता। इसी प्रकार संसारी मनुष्य सुख शांति के समय धर्म, कर्म और परमेश्वर की चर्चा किया करते हैं, किंतु विपत्ति के समय उनसे कुछ नहीं बन पड़ता।
बाघ के भीतर भी ईश्वर है, किंतु उसके सम्मुख जाना उचित नहीं। इसी प्रकार दुर्जनों में भी परमात्मा का निवास है, किंतु उनका साथ करना अच्छा नहीं। एक गुरु ने अपने शिष्य को उपदेश दिया कि ईश्वर सब सचराचर जीवों में व्याप्त है। शिष्य ने यह बात ध्यान में रख ली। एक दिन रास्ते में एक मस्त हाथी चला आ रहा था। महावत ने उक्त शिष्य से रास्ता छोड़ देने को कहा, किंतु उसने सोचा कि मैं भी ईश्वर हूँ और हाथी भी ईश्वर है, फिर मुझे हाथी से डरने की क्या जरूरत है। यह सोच शिष्य वहीं खड़ा रहा। अंत में हाथी ने पास आकर सूंड से उठा उसे फेंक दिया। शिष्य राम को बहुत चोट आई। उसने गुरु के पास जाकर सब हाल कर सुनाया। गुरु ने कहा, यह सच है कि हाथी भी ईश्वर है और तुम भी ईश्वर हो, किंतु ऊपर से महावत ईश्वर भी तो तुमको सावधान कर रहा था, तुमने उसकी बात क्यों नहीं सुनी? जल में कंकड़ फेंको या उसे किसी तरह चंचल करो, कुछ समय के पश्चात वह फिर स्थिर हो जाता है। सत्पुरुषों का क्रोध भी इसी प्रकार का होता है। कोई उनके मन में क्रोध पैदा कर दे तो वह कुछ समय के बाद शांत हो जाते हैं। ब्राह्मण के घर जन्म लेने से सब ब्राह्मण ही कहलाते हैं, किंतु उनमें से कोई पंडित होता है, कोई मंदिर का पुजारी होता है, कोई रसोईया होता है और कोई वेश्या का भक्त होता है। जैसे कसौटी पर कसने से सोने या पीतल की परीक्षा हो जाती है, उसी प्रकार ईश्वर के निकट सरलता अथवा कपटाचारिता की परीक्षा सहज ही हो जाती है। मनुष्य दो प्रकार के हैं, मनुष्य और मनहूस। जो ईश्वर के लिए व्याकुल हैं वे मनहूस कहलाते हैं, अर्थात उनके मन में होश या ज्ञान हो गया है, और जो कामिनी कांचन में लिप्त हैं वे साधारण मनुष्य हैं। संसारी जीव किसी बात से सचेत नहीं होते। उन्हें कितना ही दुख, परिताप या संकट क्यों न भोगना पड़े, परंतु वे उससे तनिक भी सावधान नहीं होते। जैसे ऊंट कंटीले झाड़ खाने का रुचिया होता है, कंटीले पेड़ खाते खाते उसके मुंह से रक्त बहने लगता है, तथापि वो उनका खाना नहीं छोड़ता। इसी प्रकार संसारी लोग अनेक कष्ट और दुखों को सहकर भी संसार से जरा भी विरक्त नहीं होते। एक मेंढक कुएं में रहता था। वह वहीं पैदा हुआ और वहीं बड़ा हुआ था। कुएं के बाहर भी कुछ है, इसकी उसे कुछ भी खबर नहीं थी।
एक दिन उसके पास एक समुद्र का मेंढक आया। बातों ही बातों में कुएं के मेंढक ने पूछा, भाई तुम्हारा समुद्र कितना बड़ा है? उसने उत्तर दिया कि बहुत बड़ा। इस पर उसने अपने दोनों टांगे फैलाकर कहा, क्या तुम्हारा समुद्र इतना बड़ा है? समुद्र के मेंढक ने कहा, इससे बहुत बड़ा है। इस पर कूप मंडूक कुएं के एक छोर से दूसरी छोर तक गया और कहने लगा कि क्या तुम्हारा समुद्र इससे भी बड़ा है? समुद्र के मेंढक ने कहा, मित्र, भला समुद्र और कुएं की क्षमता कैसे हो सकती है? समुद्र समुद्र ही है और कूप कूप ही है। इस पर भी कुएं के मेंढक को विश्वास नहीं हुआ। वह बोला, क्या इस कुएं से भी बढ़कर कोई वस्तु हो सकती है? बस यही दशा उन अज्ञानियों की है जिन्होंने कुछ देखा सुना नहीं है, पर जो समझते हैं कि जो कुछ हमने देखा उससे बढ़कर संसार में कुछ नहीं है। दोस्तों, ये थे स्वामी रामकृष्ण परमहंस के सदुपदेश।
पुराने वीडियो देखने के लिए ये आई बटन लग रहा है, ये यहाँ पे क्लिक कीजिए ताकि आप मेरे पुराने वीडियो देख सकेंगे। याद रखिए, ये है आई बटन। यहाँ बटन दबा के यहाँ बटन दबा के सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।